Hi everyone, welcome to CS Academy. आज हम बात करेंगे bpsc के बारे में। इस टॉपिक में आपको कवर करेंगे bpsc kya hai, bpsc ka syllabus kya hai, इसके थ्रू आप क्या-क्या चीज़ बन सकते हैं, इसका Syllabus kya hai, ये कितने टर्म में एग्जाम लेती है, हर एक चीज़ का हम बात करेंगे, ठीक है ना। देखो bpsc, इसका फुल फॉर्म होता है बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन, हिंदी में बिहार लोक सेवा आयोग कहते हैं इसको। ये बेसिकली है क्या, यह एक आयोग है या आप कहें कि ऐसा एक कमेटी है या कमीशन है जो ऑफिसर बनाने के लिए एग्जाम लेती है, परीक्षाएं लेती है, जिसको उत्तीर्ण करने के बाद आप ऑफिसर बन सकते हैं। इसके लिए क्वालिफिकेशन इसका क्या होना चाहिए, ग्रेजुएशन पास होना चाहिए या ग्रेजुएशन का आप एग्जाम दे चुके हैं तो रिजल्ट का आप वेटिंग कर रहे हैं तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। age limit का बात करें तो जनरल के लिए 20 से लेकर के 37 वर्ष तक आप इसका एग्जाम दे सकते हैं, ओबीसी के लिए 20 से लेकर के 40 वर्ष तक और एससी एसटी के लिए मिनिमम 20 होना चाहिए और मैक्सिमम 42 इयर्स होना चाहिए। यहाँ तक क्लियर है। बात करते हैं एग्जाम फीस। जनरल और ओबीसी को छः सिक्स हंड्रेड रुपीज़ लगते हैं और एससी और एसटी को वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ लगते हैं। अब बात करती है अप्लाई नोटिफिकेशन, मतलब इसका जो है एग्जाम का नोटिफिकेशन या अप्लाई करने का समय कब आता है, तो जून के बाद इसका नोटिफिकेशन आना शुरू हो जाता है। बात करें एग्जाम का तो यह जो है ना उस साल के लास्ट में एग्जाम होगा या स्टार्टिंग ऑफ द ईयर में एग्जाम ये ले लेती है। यहाँ तक क्लियर है। चलो बात करते हैं कि आप इसमें कितना अटेम्प्ट दे सकते हैं। तो देखिए इस एग्जाम को देने के लिए आपके पास अटेम्प्ट का कोई भी सीमा नहीं है, जब तक आपका एज बचा हुआ है तब तक आप एग्जाम दे सकते हैं। तो लास्ट एज ऑफ लिमिट, ठीक है ना। एग्जाम का स्टेज जो है यह तीन एग्जाम लेता है। जैसे पहला एग्जाम लेता है प्रीलिम्स, दूसरा होता है मेंस, तीसरा होता है आपका इंटरव्यू, ठीक है। अब हम बात करते हैं प्रीव्यू सॉरी प्रीलिम्स का एग्जाम का Syllabus. एग्जाम Syllabus है प्रीलिम्स का, सब्जेक्ट है जनरल स्टडी, सामान्य अध्ययन, जिसका समय आपको मिलेगा दो घंटा और यह डेढ़ सौ नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। टाइप होगा एमसीक्यू मतलब ऑब्जेक्टिव। यह पेपर आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में से किसी एक में लिख सकते हैं। यहाँ तक क्लियर है। चलो, ये जो प्रीलिम्स एग्जाम होता है ये आपका मेरिट नहीं बनाता है, यह सिर्फ क्वालिफाइंग पेपर होता है कि मतलब इसको क्वालिफाई करने के बाद आप मेंस एग्जाम दे सकते हैं। क्लियर है। चलो बात करते हैं मेंस एग्जाम का Syllabus का। इसमें तीन पेपर होता है, सॉरी तीन एक चार पेपर होता है। ध्यान से देखो, थ्री पेपर कंपलसरी होता है और एक पेपर ऑप्शनल होता है। तो एक पेपर जो ऑप्शनल होता है उसमें दो पार्ट में लेता है, पार्ट वन और पार्ट टू। अब ये पार्ट वन और पार्ट टू जो पेपर वन है ये आपके पास टोटल थर्टी फोर लैंग्वेज में से किसी एक लैंग्वेज को आप चूज कर सकते हैं।
इसमें टोटल आपका 300 मार्क्स का एग्जाम होता है, टाइम आपको तीन घंटे का दिया जाता है। बात करें हम कंपलसरी पेपर का, तो कंपलसरी पेपर में फर्स्ट सब्जेक्ट का बात करें तो जनरल हिंदी होता है, जो कि 100 नंबर का पूछा जाता है, तीन घंटा समय आपको मिलता है। सेकेंड पेपर है जनरल स्टडी पेपर वन, क्या है? जनरल स्टडी पेपर वन, जो 300 नंबर का पूछे जाएगा और समय आपको तीन घंटा मिलता है। थर्ड नंबर सब्जेक्ट है आपके पास जनरल स्टडीज पेपर टू, याद रखें जनरल स्टडीज पेपर वन और पेपर टू अलग अलग है। इसको भी पेपर टू भी आपका 300 का मार्क्स का पूछा जाएगा और इसके लिए आपको तीन घंटे का समय मिलता है। यहाँ तक क्लियर है? अगर आप मेंस एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हैं तो आप चलते हैं इंटरव्यू की तरफ, जो आपका 120 नंबर्स का होता है, ठीक है। और बात करते हैं bpsc को क्वालिफाई करने के बाद आपके पास जो पोस्ट होता है इसमें DSP, commercial tax officer, sub election officer, district audit officer, RDO, revenue officer, supply inspector, block SC ST welfare department आपको मिलेगा। बात करते हैं मेन एग्जाम का जो सिलेबस होता है उसके बारे में। तो जैसे पेपर में होता है आपका सामान्य हिंदी, सामान्य हिंदी में आपका निबंध, व्याकरण, वाक्य विन्यास और संक्षेपण पूछे जाते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम इसमें कि निबंध आपका 30 नंबर का, व्याकरण 30 नंबर का, वाक्य विन्यास 25 मार्क्स का और संक्षेपण आपका 15 नंबर का पूछा जाता है। क्लियर है यहाँ तक? चलो अब चलते हैं हम समान अध्ययन पेपर टू का बात करते हैं, सॉरी समान अध्ययन पेपर वन में। इसमें भारत का आधुनिक इतिहास और भारतीय संस्कृति, उसके बाद है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व का वर्तमान घटनाचक्र और करंट अफेयर्स, सांख्यिकी विश्लेषण, आरेखन और चित्रण से प्रश्न पूछे जाते हैं। ये रहा आपके पास सामान्य अध्ययन पेपर वन या जनरल स्टडी पेपर वन का, ठीक है। सामान्य अध्ययन पेपर टू यानी यह है आपका जनरल स्टडी पेपर टू। इसमें आपको भारतीय राज्य व्यवस्था, भारतीय अर्थव्यवस्था और भारत का भूगोल, भारत के विकास में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की भूमिका और प्रभाव से प्रश्न पूछे जाते हैं। यहाँ तक क्लियर है? ये सब आपके पास आपके पास मेन मेन पॉइंट सब है जो हमने आपको क्लियर कर दिया है, ठीक है। अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। चलो मिलते हैं हम अगले क्लास में। Thank you so much.